दोस्तों, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, यदि हम अपने आप को फिट रखना चाहते हैं, अपने आप को हेल्दी रखना चाहते हैं, तो हमारी किडनी का फिट रहना, स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि किडनी के द्वारा ही हमारी बॉडी में ब्लड साफ किया जाता है, साथ ही साथ बीपी भी मॉनिटर किया जाता है और किडनी के द्वारा एक एरिथ्रोपोइटिन नाम का हार्मोन जनरेट होता है, जिससे हमारी बॉडी में ब्लड भी बनता है। पर यदि हमारी बॉडी में क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ जाता है तो हमें kidney infection हो जाता है, साथ ही साथ किडनी डैमेज होने का खतरा बढ़ जाता है। तो कौन से ऐसे लक्षण होते हैं जिनसे हम ये पता कर सकते हैं कि आखिर हमारी बॉडी में क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ रहा है, और कौन से ऐसे कारण होते हैं जिनसे हमारी बॉडी में क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ता है और किडनी डैमेज होने का खतरा बढ़ जाता है, और कौन सी ऐसी दवा है जिसके सेवन से हम अपने क्रिएटिनिन के लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं। आज की इस पूरी वीडियो में हम डिटेल में जानकारी लेंगे, बारी बारी पॉइंट पे बात करेंगे। उससे पहले आपसे यही कहना है, अभी तक चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन बटन को प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसी ही जानकारी के लिए आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे। दोस्तों, बात करें उन लक्षणों की जिनसे आप ये पता कर सकते हैं कि आपकी बॉडी में क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ रहा है, तो आपको थकान, कमजोरी के साथ साथ आपके हाथ पैरों में दर्द रहना, दर्द के साथ साथ आपके हाथ पैरों में सूजन रहना, चेहरे पे सूजन रहना, पेशाब पीली आना, पेशाब में ज़्यादा झाग होना, या फिर आपको पेशाब करते वक्त दर्द रहना, साथ ही साथ आपको भूख कम लगना, ये कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जिनसे आप ये पता कर सकते हैं कि आपकी बॉडी में क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ रहा है। अब बात करें दोस्तों कि कौन से ऐसे कारण होते हैं जिनसे हमारी बॉडी में क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ता है, क्योंकि बहुत लोग होते हैं जो कहते हैं हमने दारू नहीं पी फिर भी हमें kidney infection हो रहा है। तो मैं आपको जानकारी दे दूँ, यदि आप दारू नहीं पीते हैं तब भी आपको kidney infection हो सकता है, क्योंकि यदि आप ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, ओवरवेट एक्सरसाइज करते हैं, साथ ही साथ आप हाई प्रोटीन सप्लीमेंट लेते हैं तो आपको kidney infection हो सकता है, आपकी बॉडी में क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ सकता है। साथ ही साथ आपको यदि हाई बीपी की समस्या है या फिर आपको हार्ट डिजीज़ है या फिर आपको शुगर की समस्या है तो भी आपके क्रिएटिनिन का लेवल बढ़ सकता है और आपको kidney infection हो सकता है। अब बात करेंगे दोस्तों उस दवाई के बारे में जिससे आप ईजिली अपने क्रिएटिनिन के लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं और अपने kidney infection को रोक सकते हैं। दोस्तों, दवा का नाम है neeri kft, जो एमिल कंपनी का ब्रांड है, शुगर फ्री syrup है, प्योर हर्बल है और इसको बनाने में काफ़ी आयुर्वेदिक या फिर हम कहें हर्बल तत्वों को ऐड किया गया है। वो आगे बताऊंगा, उससे पहले आपको जानकारी दे दूं, ये नेफ्रोटॉनिक है, साथ ही साथ एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी रखता है और इम्यूनोमॉड्यूलेटर की भी प्रॉपर्टी रखता है। इसमें पाइनएप्पल, पपीता, धनिया, लौकी, गुडूची, पुनर्नवा, सिगरा, हरिद्रा, कासनी और कमल काकरी को ऐड किया गया है, जो हमारी बॉडी के लिए काफ़ी उपयोगी तत्व माने जाते हैं। दवाई के अलावा भी यदि इन तत्वों का आप अपने डेली बेसिस पे, रूटीन बेसिस पे सेवन में लेते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदे करते हैं। दोस्तों, बात करें डोज की, उससे पहले आपको जानकारी दे दूं, यदि आपका क्रिएटिनिन लेवल हाई है, बढ़ा हुआ है, तो आपको क्या नहीं खाना चाहिए जिससे कि आप जल्द से जल्द अपने क्रिएटिनिन लेवल को नॉर्मल कर सकते हैं, उसमें आपको जानकारी दे देता हूँ। तो जो हाई प्रोटीन वाले प्रोडक्ट्स होते हैं या हाई प्रोटीन वाली जो डाइट होती है उसको आपको छोड़ना है, जैसे कि अंडा, मीट, मछली, दालें, सोयाबीन जैसी चीज़ों को आपको छोड़ देना है, जिससे कि आप जल्द से जल्द अपने क्रिएटिनिन लेवल को नॉर्मल कर लें और आपकी जो किडनी डैमेज होने की जो समस्या है वो आपको ना हो। बात कर लेते हैं डोज की, तो जो एडल्ट लोग हैं वो लोग दिन में तीन चम्मच सुबह दोपहर शाम इसका सेवन कर सकते हैं, मतलब तकरीबन पंद्रह एम एल डोज आपको लेनी है तीन बार। साथ ही साथ जो बच्चे हैं तीन से छः साल के, वो आधा चम्मच डेली सुबह शाम इसका सेवन करेंगे, मतलब ढाई एम एल के आसपास। और जो सात से बारह साल के बच्चे हैं वो दिन में एक चम्मच सुबह शाम सेवन में लेंगे या फिर पाँच एम एल दिन में सुबह शाम सेवन में लेते हैं तो बहुत बेहतर रिजल्ट इसके देखने के लिए आपको मिलेंगे। बात करें दोस्तों कि कौन सी ऐसी एक चीज़ है जिसका सेवन करके इस दवा के अलावा भी आप अपने क्रिएटिनिन लेवल को नॉर्मल कर सकते हैं, तो उसके बारे में आपको बता दूं तो सेब के छिलके का यदि आप सेवन करते हैं तो आप अपने जो क्रिएटिनिन लेवल की समस्या है उसको आप दूर कर सकते हो, बहुत बेहतर रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे। बाकी सही जानकारी के लिए, सटीक जानकारी के लिए तुरंत अपने डॉक्टर से भी मिल सकते हैं। जानकारी सही लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।